Hey guys, welcome back to my YouTube channel दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे देश के बारे में बताने वाले हैं जहां पर कई सारे आम बाते हमारे भारत जैसे देश के लोगों के लिए बहुत ही खास बन जाती है दोस्तों हमारे भारत देश में कई सारी ऐसे कामे है जिसे परदे के पीछे करी जाती है तो वहीं इस देश में लोग खुले आम ऐसे कामों को करने में जरा सभी कतराते नहीं है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको उस देश की कैपिटल सिटी के बारे में बताने वाले हैं जिसने पूरे विश्व के 80% देशों में अपना सासन चला चुका है दोस्तों हम बात करने वाले हैं लंदन सहर के बारे में जहां पर जानने के लिए बहुत सरी ऐसी चीजे हैं जो लोगों को अपनी ओर आकरसित करता है इसलिए तो पूरे दुनिया के सबसे ज़्यादा लोग यहां पर सरीफ मौज मस्ती करने के लिए आते हैं दोस्तों इसके साथे हम आपको बताते चलें कि लंदन सहर महंगाई के मामले में पूरे विश्व भर में 6 नंबर पर आता है तभी तो यहां पर दुनिया के सबसे ज़्यादा अमीर लोग रहते हैं वैसे तो लंदन सहर सुरुवाती दौर से ही एक विक्सित सहर रहा है तभी तो रोमन ने भी अपने राजधानी के तौर पर लंदन सहर को ही चुना था दोस्तो लंदन सहर बहुत बर उजड़ा और कई बर बसा है लेकिन इसकी चमकास तक पहले जैसा ही बरकरार है चौदवी सताबदी के दौरान लंदन सहर का तकरीबन 33 प्रतीसत अबादी एक महा मारी की वज़ा से खत्म हो गई थी लेकिन उसके बाद आज के समय में लंदन सहर पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है दोस्तो इस सहर में तकरीबन 72 अरभपती लोग रहते हैं और इस अरभपती के मामलों में लंदन सहर पूरे दुनिया भर में पहले इस्थान पर आता है उसके बाद दूसरे नंबर पर New York का नंबर आता है दोस्तो 17 सताबदी के दौरान इस सहर में तकरीबन 20% महिलाएं वैसे वृति जैसे कामों को किया करती थी जिसके जहलाक आपको आज भी लंदन की कई सरी जखाओं पर असानी से देखने को मिल जाएगी और लंदन में आज के समय में भी कम उम्रे के साथ साथ बड़ी बड़ी महिलाएं इस काम को खुले आम करना पसंद करती है दोस्तो लंदन सहर में जीवन बिताना इतना महेंगा है कि यहां के नागरिक अपने कमाई का तकरीबन 60% हिस्सा सिर्फ चीजों के किराये देने पर खर्च कर देते हैं दोस्तो लंदन सहर में अधिकांस लोग युवन आगरिक ही देखने को मिलती है और उनमें से भी जादा तरजन संख्या जवान लोगों की है दोस्तो अगर बात करें यहां पर अधिकारिक रूप से बोली जाने वाली भासा के बारे में तो यहां पर तकरीबन 300 से भी ज़्यादा अलग-अलग भासाईं बोली जाती है यहां पर रहने वाले निवासे पूरे दुनिया के सबसे साफ सुथरे और खुले विचारों वाले माने जाते हैं दोस्तो लंदन सहर के इमारतों पर रोमन सामराज्यों के स्टैचू देखने को मिलते हैं दोस्तो यहां की ये बात आपको जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि लंदन सहर पर भारतियों का सबसे ज़्यदा असर देखने को मिलता है इसलिए तो दिल्ली और मुंबई की तुलना में यहां पर इंडियन रेश्टूरेंट सबसे ज़्यदा है दोस्तो लंदन सहर में स्थित लंदन आई इस सहर का सबसे बड़ा जूला है और ये जूला इस सहर का एक एहम पहचान है तो दोस्तो आपको लंदन की ये बाते कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताईएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर दिजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करके नीचे दिये गए बैल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे फिर मिलेंगे ऐसा ही अगले इंट्रस्टिंग वीडियो को लिए कर तब तक के लिए बाबाई